दोस्तों अगर आपी मादमी कुछ मादमी शिक्षन दक्सा प्रिक्षा या कुछ तकालय अप्रियम्च ये तो आयोजी दक्सा प्रिक्षा में संदित होने वाले हैं तो आप हमारा कंप्लीट रोर्ट प्राप कर सकते हैं पार्ट प्रम आधारित कंप्रेट तयारी के लिए हमारा नोट सफिस्येंट है जिसमें शिक्षन पॉसाल की आतिरिक संबंधित विसेंगे बस्तिमिस्ट पराशुन तथाल लगुत्तरिय और दिलगुत्तरिय पराशुनों के एक कलेक्शन आप प्राप कर सकते हैं हमारे नोट को आप पुए परसर पर या पेशन पराश्र करते हैं आप संपर्थ करे 7-6-311-4-9-4-8-4-3-4 जिस नमबर पर आप पौर भी कर सकते हैं परसर भी चाहे आप हैस कुल के किसी भी पिश्यके सिक्षक हो चाहे परश्टू भी दाले के किसी भी विश्रे के शिच्छन हो, चाहे लाइबरेडियन हो, तकालय भी अच्छो हो, लक्सता परिच्छा में आप से 35 परश्ट शिच्छन कोशन के पूछे जाएंगे. आज की सुडियों में हम मोश्ट इंपोर्टेंट टिटिंग एस्टिल के 35 परश्ट को देखेंगे. आपकी परिच्छा में 35 परश्ट शिच्छन कोशन से होंगे. शिच्छन कोशन के पींसों से अगी परश्टों का कलेक्शन प्राप्ट करने के लिए आप हमसे संब्पर करे शिच्छन कोशन के परटेक्टि स्टेक्ट नो की शुरुआत करते हैं. तो बच्छों में वर्तने की तुप्तिया कम होती जाएगी. उन्हें शिच्छन बच्छों में भाषा परयोग की दक्सता विक्सत करने के लिए आवश्यक है उन्हें सुनने और बुलने की पूरी आजादी हो. ताकि वो भाषा का अधिक से अधिक परयोग करे और भाषा प्रयोग की दक्सता का विकास हो. नेक्ष कोसने अपनी कप्छा में समावेशी माहौल का निर्मान करने के लिए आप इस बात को सक्से अधिक महत्ति मानते हैं. कलास में आप समावेशी शिच्छा चाहते हैं, समावेशी माहौल चाहते हैं, तो सक्से बेहतर ये है कि सभी बच्चों को सभी भाशक परकारियों को समान रुखे संपादित करवाना ताके सभी बच्चे सफ करेंगे आपस में बात करेंगे अनेकों भाशा में बात करेंगे तो इस परकार दोय समावेशी महाल पैदा होगा। बच्चों के भाशाई चमताओं के आख्लन के लिए सरवादिक सहयक है। बच्चों के भाशाई चमताओं का आख्लन करना है तो बच्चों की पारस पर अनुपचारिक बात चाहिए। यानि ऐसी बाचीत जिसमें वो फूल नहीं तोड़कर आजादाना तरीके से अपने घर की अपने घर की बात करें जिस तरह घर में खेल में वो बतियाते हैं नेफ्स कोशने कौन सा परस्ण कर्चा में बहु भास्षित करता है बहु भास्षिता यानि ऐसा परस्ण पूछिए कि बच्चे को ज्यादा से ज्यादा बोलने का उसर मिले अगर आप बच्चों से कहते हैं कि फूलों के नाम अपनी भास्षा में लिखो तो कोई गुलाब को कुछ और लिखेगा किसी फूल को दस मज़िया लिख देगा किसी को सत मज़िया लिख देगा यानि वो बहु भास्षिता को पूसित कर रहा है नेक्ष कोसने 80-60 काहारी में पहारी घाटी शब्दों का उप्यों हुआ है पहारी छेत्रों से जुरे शब्दों को सूच का लिखो या अभियास परसने किसका उधरन है इस परकर बक्चों को सूचने का उसर देना पढ़ाई के साथ जोड़कर पाठ के साथ जोड़कर संदर्म में व्याकरन कहलाता है शिक्षन परकुर्या को बूची कर बनाने में शिक्षन सामगरी सहे खोती है शिक्षन परकुर्या को बूची कर बनाना है तो शिक्ष ripple का उपयूप होना चाहिए लेकिन या वैविध बुर्द होना चाहिए जब दिसकी जतनी आवश्रक्ता हो audio ads, visual ads, audio visual ads उसका आप परियोग करें Next question है भासा कौशलों के संदर में कौन सा कथन उचित है भासा के चार कौशल होते हैं सुनना, बुनना, पढ़ना, लिखना इसके संदर में जो उचित कथन है वो ये है के भासा के चारो कौशल परस्पर अन्ता संबंदित है Next question है भासा शिछन में पाठ कुस्तक क्या है भासा शिछन में पाठ कुस्तक एक साधन का काम करता है केवल और केवाल पाठ कुस्तक की साहता से हम बच्चे को पढ़ाते हैं अगर इसका उप्योग ना करें फिर भी हम पढ़ाएंगे Next question है कहानी सुनने से क्या होता है कहानी सुनने और सुनने से बच्चों की कलपना शक्ती और चिंतन शक्ती का विकास होता है Next question है नहीं सुल्क और अनिवार्ज बाल शिच्चा का अधिकार कब लागो हुआ नहीं सुल्क और अनिवार्ज बाल शिच्चा का अधिकार 2009 में लागो होता है इसके अनुसार 6 से 14 वर्ष के बच्चों की सिच्चा नहीं सुल्क और अनिवार्ज है नेक्ष्ट कोसने सबसे अच्छे विकलकों में से एक सुने जो बच्चे के शारेरिक विकास को दरसाता है बच्चे का जो शारेरिक विकास होता है ये मातरात्मक एकाई होता है नेट कोस्त ने बच्चे के विकास का अध्यन करने का सक्षे अच्छा तरीका है उसके विकास आतमक वीधी को देखें नेक्ष्ट कोसने सही विकल बताएं जोन के अनुसार विद्याले एक टैस संस्ता है और शिक्षा एक परकाट की डैस पर किलिया विद्याले जो होता है जोन के अनुसार एक सामाजिक संस्ता होता है शिक्षा एक सामाजिक पर किलिया है नेक्ष्ट कोस्टन है सही विकलब बताना है विशे शिक्षा का संबंद किस्ति है विशे शिक्षा का जो संबंद है विकलांकों के लिए शर्चिक करत्रम से है नेक्ष्ट कोस्टन है 96 नमबर कौन सा विकलब सही है सही विकलब की आपको पहचान करने है तीन सही है एक गलत है गलत विकलब का चेंड करना है समाविशे शिक्षा एक विकलब समझा जाता है या बिल्कुल सही है वो धारन वेदी से बेहतर समझा सकते है ये भी बिल्कुल स सही है लेकिन मुल्यांकन को जो अनावस्ट्यक सिक्षन परकिलिया कहा गया है या गलत है सही जवाब होगा ऑप्शन भी सच्छे अच्छे विकल को तुना था सीखने की परकिलिया को बढ़ाने के लिए प्रफ योगिती के उप्योग को सिक्षा में क्या कहा जाता है नेक्स कोशन है 98 नंबर आईए हूं 98 को देखते हैं मुल्यांकन का प्रात्विक उद्देश क्या होता है मुल्यांकन का प्रात्विक उद्देश है सीखने की परकिलिया के दोरान होने वाले वैवाहर परिवर्तन को जानना सतत और व्यापक मुल्यामकन में व्यापक शक्त का अध क्या है व्यापक शक्त का अध है शैक्षिक और साशैक्षिक विदास बक्चु को वर्द कक्ष के अंदर वर्द कक्ष के बाहर संपुन विदास होना चाहिए शिक्षा के छेतर में भी और शिक्षा दिरेटर हर छेतर म उसे कारण का पता लगाया जाता है कि आखिर बच्चों ने किस कारण से परहाई में रूची न देखाई आखिर क्या वज़ती कि बच्चे को पढ़ाया गया वो पढ़नाई पाए समझाया गया समझ नहीं पाए तो दोस्तो आज के लिए एतना ही हम मिने हैं नेश्ट विडियो में एक नए टॉपिक के साथ अगर आप हमारे प्राइबेट विडियो जी डाइब क्लासेज कंप्लीट रोल्स प्राप्त करना चाहते हैं तो आप उसे संपट करें माध्मिक औरोच माध्मिक विद्धाले के लिशेवार शिक्षक रख्ता परिच्छा का प्रेट नोर्स डाउनलोड करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्किलिक्षन को चेक करें और तम्प्रीट नोर्स प्राप्त करने के लिए और वासब करें सेवार शिक्षक करें सेवार शिक्षक करें थैंक्स पॉर वाचिंग थैंक्स अल्ड़